How to fix Vodafone call not working problem. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि यदि आपके सिम कार्ड में कॉल का जितना भी प्रॉब्लम आ रहा है उस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, चाहे वो आपका इनकमिंग प्रॉब्लम हो या फिर आउटगोइंग प्रॉब्लम हो या फिर कॉल से रिलेटेड आपका जितना भी प्रॉब्लम है अपने सिम कार्ड में उसे आप कैसे फिक्स कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। वीडियो के साथ बने रहिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। और यदि आप ऑनलाइन पैसे कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन लिंक चेकआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको कम से कम चार सेटिंग्स बताऊंगा। चार सेटिंग्स में लास्ट का जो सेटिंग्स रहेगा वो आपका मेजर सेटिंग्स रहेगा, ठीक है। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स पे जाना है। अभी सेटिंग्स पे जाने के बाद में आपको क्या करना है, देखिए सबसे पहला बेसिक सेटिंग्स आपको dual SIM and cellular network, आपके मोबाइल में शायद सिम मैनेजमेंट या फिर मोबाइल नेटवर्क शो करे, ठीक है। बेसिकली आपको यहाँ पे आना है और वो सिम कार्ड आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है जिस सिम कार्ड पे आपका प्रॉब्लम आ रहा है। उसके बाद में दोस्तों एक बार आप अपना सिम कार्ड को ऑफ़ कर दीजिएगा, ठीक है। सिम कार्ड को ऑफ़ कर दीजिए। उसके बाद में मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कीजिए और दोबारा आके सिम कार्ड को ऑन कर दीजिए और एक बार कॉल आप चेक कीजिएगा कि आपका कॉल काम कर रहा है कि नहीं। ये एक बेसिक सेटिंग है, ठीक है। ये करने के बाद में आपका कॉल काम कर जाता है, सही बात है। काम नहीं करता है कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, एक बार करियर सेटिंग पे चले जाइए और यहाँ से एक बार जो है आप इसे ऑफ़ कर दीजिए। और यहाँ पे ऑफ़ करने के बाद में आपको यहाँ पे बहुत सारा नेटवर्क जो है वो आपको यहाँ पे शो करेगा, ठीक है। मैनुअली आपको शो करेगा। तो आपको मैनुअली कुछ भी नहीं करना है, आपको ऑटोमेटिकली सर्च जो है दोबारा से यहाँ पे आपको ये ऑन कर देना है। कुछ देर यहाँ पे रुकने के बाद में दोबारा से यहाँ पे इसे ऑन कर देना है। तो यहाँ पे हमारा सर्चिंग हो रहा है, कुछ देर हम यहाँ पे वेट कर लेते हैं। वेट करने के बाद में हमें जो है ये ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद में क्या होगा कि ऑटोमेटिकली हमारा नेटवर्क जो है वो सेलेक्ट हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि काफ़ी सारा नेटवर्क आपको यहाँ पे शो होता है। आप चाहो तो मैनुअली यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। मैनुअली सेलेक्ट करके एक बार चेक कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए हम फिलहाल तो इसे ऑटोमेटिकली कर देते हैं। ये दूसरा सेटिंग है दोस्तों। अभी पीछे चले जाते हैं हम अपने मोबाइल के सेटिंग्स पे। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे सेकेंड सेटिंग्स आपको मैं बताता हूँ। सेकेंड सेटिंग्स आपको क्या करना है, देखिए सेकेंड आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ऐप मैनेजमेंट में जाना है, ठीक है। ऐप मैनेजमेंट में जाके कॉल रीसेट करना है आपको। कॉल का सेटिंग्स जितना भी है उसे रीसेट करना है आपको। ऐप मैनेजमेंट आपके मोबाइल में शायद इंस्टॉल्ड ऐप एप्लीकेशन इस नाम से आपको शो होगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे सोर्स सिस्टम प्रोसेसेस पे मुझे क्लिक करना है, ऑल एप्लीकेशन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पे आपको कॉल मैनेजमेंट में जाना है, ठीक है। या फिर कॉल यहाँ पे आप देख सकते हो ये आइकन है, इस आइकन पे आपको जाना है, बेसिकली डायल आइकन पे। यहाँ पे आपको इसे फोर्स स्टॉप कर देना है, एक बार इसे फोर्स स्टॉप कर दीजिएगा। उसके बाद में बैक चले आके स्टोरेज यूसेज पे चले जाइए, यहाँ पे क्लियर डाटा पे क्लिक करके इसे क्लियर कर दीजिए, ठीक है। क्लियर पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद में दोस्तों क्या होगा कि आपका कॉल का जो सेटिंग्स है वो कंपनी से जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स होता है उसी में ये रीसेट हो जाएगा। उसके बाद में दोस्तों आपका कॉल का प्रॉब्लम जितना भी है वो सॉल्व हो जाएगा। आप एक बार चेक करके देखिए। यदि दोस्तों ये दो सेटिंग्स करने के बाद में भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है, अभी मैं आपको मेजर सेटिंग्स बताऊंगा, ठीक है। मेजर सेटिंग्स क्या है, यहाँ पे आपको जाना है सेटिंग्स, एडिशनल सेटिंग्स पे जाना है और यहाँ पे आपको बैकअप एंड रीसेट पे जाना है। दोस्तों देखिए हर मोबाइल में अलग अलग शो होता है, लोकेशन थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है, आपको ढूंढ के निकालना है, ठीक है। उसके बाद में रीसेट फैक्ट्री सेटिंग पे जाना है और यहाँ पे रीसेट सिस्टम सेटिंग ओनली पे क्लिक करके आपको अपना मोबाइल का जितना भी सेटिंग्स है वो सेटिंग्स को आपको रीसेट कर देना है, ठीक है। यहाँ पे आपका मोबाइल रीसेट नहीं हो रहा है, सिर्फ सेटिंग ही आपका रीसेट होगा। तो कंपनी से जितना भी नेटवर्क सेटिंग है, मोबाइल का नेटवर्क सेटिंग, सिम सेटिंग है, वो सारा रीसेट हो जाएगा। तो आपका जितना भी कॉल का प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों ये था मेजर सेटिंग्स, ठीक है। तो दोस्तों ये तीन करने के बाद में आपका प्रॉब्लम जो है वो डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा, मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों। लेकिन दोस्तों यदि आपका फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो क्या होता है कि आपका सिम कार्ड सिम कंपनी के ज़रिए से ही कभी-कभी टेक्निकल इश्यू होने की वजह से, सर्वर डाउन होने की वजह से प्रॉब्लम आ सकता है। वो केस में तो आपको अपना सिम कंपनी का कस्टमर केयर से ही बात करना होगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.